Good morning friends, welcome back to my channel Bombfaad education and here we are with the chapter number 13 Structure and functions of plants and we are doing Living Planet, a book of environmental studies DPS class 3 and we are doing exercises of chapter number 13 Structure and functions of plant. तो देखते हैं एक्सरसाइज, ठीक है। The first one is exercise में टिक द करेक्ट आंसर, मतलब सही में आपने जो सही है उसमें आपने टिक का निशान लगाना है। अब बड चेंजेस इनटू, जो बड होता है कली, कली कहते हैं जो, जो खिला नहीं होता, तो उधर से कहते हैं फ्लावर, तो उसमें कहते हैं फ्रूट है, लीफ है, तो right answer is flower. There are dash two types of, मतलब कितना, दो तरीके की रूट्स होती हैं। ये जैसे चैप्टर में आपको पढ़ाया था, अगर आपको रिमेम्बर है पीछे हम देख सकते हैं दो तरीके की रूट्स, कौन कौन सी रूट्स थी बताया था आपको, एक तो टैप रूट थी और एक फाइब्रस रूट थी, ठीक है। इसके अलावा है the tiny pores present in the leaf are called, जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं लीफ में, पत्तियों में, क्या कहते हैं उन्हें, stomata, ठीक है। वेन्स क्या होता है, जो जाल गया होता है, एपेक्स उसका पूरा सिरा होता है, लेकिन stomata छोटे छोटे छिद्र होते हैं, ठीक है। फ्रूट्स कंटेन क्या होते हैं फ्रूट्स में, ना फ्लावर्स कंटेन करते हैं ना बर्ड्स के सीड्स, उसके अंदर बीज होते हैं, ठीक है, जिससे नया पौधा बनता है। Next one is write true and false, सही और गलत आपको बताना है। The stem is the underground part of a plant, तो गलत है। स्टेम क्या होता है, बाहर का, रूट होती है अंदर का, उसके ऊपर जो होता है उसे स्टेम कहते हैं, अंडरग्राउंड प्लांट नहीं है, पार्ट नहीं है, इसलिए फॉल्स है। The leaf is called the kitchen of the plant, ये सही है क्योंकि लीफ किचन की वजह से हमें खाना, हम अपने किचन में बनाते हैं ना, वैसे ही पौधे का खाना का लीफ में बनता है। किसकी, सनलाइट, जो सूर्य की रोशनी होती है उससे, और जो जड़ों से पानी जाता है उससे। The fruit changes into a flower, तो fruit changes into a flower नहीं, जो छोटा सा जो फ्लावर होता है वो फ्रूट बन सकता है, लेकिन फ्रूट फ्लावर में बदलता नहीं, गलत है। The potato is an underground root, सही है क्योंकि पोटैटो क्या है, एक अंडरग्राउंड रूट है। Fill in the blanks with the right word in, तो इधर पे बॉक्स दिए, बॉक्स में डिफरेंट टाइप वर्ड्स हैं, उनको आपने सही जगह पर फिल करना है। नंबर लीव्स है, फ्लावर्स है, फाइब्रस रूट है, टैप रूट है, ट्रंक है। तो the two types of roots, अब इसी पहले में आ गए तो फाइब्रस एंड टैप रूट, ये दोनों जो फाइब्रस है और टैप रूट है, दो तरीके की रूट्स होती हैं। The stem of a tree is called a trunk, जो स्टेम होता है उसके तना उसे ट्रंक कहते हैं, ठीक है। The leaves makes food for the, तो पत्तियों में खाना बनता है पौधों का। And the seed gives rise to, और सीड से, बीज से नए फ्लावर निकल, नए प्लांट निकलते हैं, नए पौधों का निर्माण होता है। Now Answer these questions, ठीक है, तो इसमें आपने बताना है, तो आपके लिए सॉल्व किया हुआ है। What are the functions of root और stem, इधर पे पूछना है root का क्या काम होता है और stem का क्या होता है। तो सबसे पहले हेडिंग डाल लेना functions of root. तो इसमें क्या होगा, roots absorb water and minerals, ये क्या करते हैं, खनिज लवण और पानी को जमीन से सोखते हैं, अवशोषित करते हैं। दूसरा क्या, roots hold the plant firmly in the soil, तो ये टाइट करके मजबूती से किसी भी प्लांट को जमीन में पकड़ के रखते हैं। Functions of stem, stem के क्या कहते हैं, तने के। Stem provides food and water to the plant, ये प्रोवाइड, ये खाना और पानी सप्लाई करता है भोजन प्लांट को, पौधे को। Second stem bears leaves and, और stem में क्या होता है, पत्तियाँ और फूल लगे होते हैं। Now what is a leaf blade, leaf blade क्या है, the flat part, जो चपटा पार्ट होता है ऑफ अ लीफ, लीफ का is called a leaf blade, उसको leaf blade कहते हैं। What is the function of stomata, stomata के मतलब रंध्र के क्या कार्य होते हैं, तो ये stomata helps in the movement of air and water in and out of a leaf. तो stomata क्या करते हैं, मूवमेंट एयर की, जो हवा का परिवहन करते हैं, किसमें, पत्तियों में, और प-, water vapour in and out, और किसी भी पत्ती से वाटर भाप के रूप बाहर निकलता है और अंदर लेता है, ठीक है। अब what is photosynthesis, मतलब प्रकाश संश्लेषण क्या है। The process, the process of making food by given plant, ठीक है। The process, process की spelling P R O S E S, process, ठीक है, एक एस और आएगा, ई एस आएगा। Of making food by the green plants in the presence of sunlight, मतलब सूर्य की रोशनी में जो प्लांट्स, पौधे अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। CO two, carbon di air and water from the soil is called. तो जब पौधे अपना खाना बनाते हैं, किसकी सनलाइट की होती है, CO two, carbon dioxide से, हवा से और पानी से मिलकर, कहाँ से मिलता है वो, मिट्टी से। तो ये सारी क्रिया क्या कहलाती है, प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। Now last वाला, draw and label parts of the leaf. Leaf आपने बनानी है, उसका बताना है कि ब्लेड क्या है लीफ का, ठीक है, और मिडरिब क्या है और स्टाक क्या है जो जिससे ये लगा हुआ होता है, ये आपने बना करके दिखाना है, ठीक है। Now think and answer, आपने सोचना है और इसका क्या कहते हैं आंसर देना है, ठीक है। तो इसमें ये क्या कह रहा है आपको, what will happen to a plant if its roots are, क्या होगा एक प्लांट का अगर उसकी जड़ को काट दिया जाए तो क्या हो जाएगा, उसको पानी और जो खाना है वो ऊपर नहीं जा पाएगा, क्योंकि सोइल से क्या होता है, यही जड़ें हैं जो खींचती हैं। If you cut a root of any plant then suddenly plant die, वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा पौधा, क्योंकि उसकी वृद्धि रुक जाएगी और उसका विकास नहीं होगा।
Plant should not be kept in close rooms. Why? Because in close room they never get any sunlight. अगर सनलाइट नहीं मिलेगी तब भी वो अपना खाना नहीं बना पाएगा, तो उसके लिए जरूरी है उसको ओपन ग्राउंड में रखना। ठीक है, that's all for today. Thank you, have a nice day. तो एक बार फिर मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है और अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और जितना ज़्यादा आप इसको बढ़ाएंगे उतने कई बच्चों का भला होगा, उनको पढ़ने के मिलेगा और आप लोगों को भी मदद मिलेगी। और मेरे लिए कुछ भी आपका विचार हो तो कमेंट्स बॉक्स में डाल सकते हैं। Thank you, have a.